हलो श्रेंट्स मेरा नाम सुक्मर पजबती है मैं अनकेडमी के विए हूँ जो इंडिया की सबसे वड़ी फिरी लर्निंग है इसमें मैंने मैं इसके लेशन्स बनाया हुए है इसका लाव उठाने के लिए आप लोग अनकेडमी फ्री लर्निया डाउनलोड करें चलो ठीक एक्स्टा कोशन आईए चैप्टर वन का आईए अब बहुत जादा आता है पेपर में आपको सो करना है कि n2-1 क्या है एट से डिवजूल है अब देखो n2-8 जब करेंगे तो हम और इंटेजर में क्या है जिए 2 के q के फार्मेट वेते हैं तो 2q प्लस 1 आता है 2q एवन होता है 2q के q करेंगे तो 4e होगा 8 नहीं आपाएगा इसलिए हम 2 के बाद करेंगे 3, 3 के q करेंगे 9 हो जागा 8 नहीं आएगा 4 के q में आजाएगा 4 का इसक्वार 16 होता है तो उसमें 8 common आजाएगा तो हम 4q में क्या आएगा 4q प्लस 1 और 4q प्लस 3 होगा तो let odd integer n is in the form of 4q प्लस 1 और 4q प्लस 3 आएगा अब case 1 में हम क्या करेंगे case 1 में n equal to k लेली हमने 4q प्लस 1 के लिए समझ मा रहा है अब हमको क्या निकानना है n2-1 तो n n is square minus 1 निकानना होगत क्या आएगा 4q प्लस 1 का whole square minus 1 इसका square कर दो a plus b के whole square से 4 पोर जा 16 q square plus 2ab तो 4 2 जा 8q प्लस 1 minus 1 यह 1 से 1 कट गया यहां से क्या होगा 8 common हो जाएगा क्या हो जाएगा 8 2 q square plus q तो यह क्या हो गया 8 m ले लो where m equal to 2 q square plus q तो यह क्या 8 से क्या divisible है न ठीक है divisible by 8 हो गया यह क्यार हो गया उसके बाद हम लेंगे case 2 case 2 में n की value क्या हो जाएगी 4 q plus 3 n square minus 1 लेंगे तो क्या होगा 4 q plus 3 का whole square minus 1 यहा लिख दो आगे कितना होगा 4 4 जा 16 q square plus 4 3 जा 12 12 जा 24 q plus 3 3 जा 9 minus 1 आगे बास मज में क्या बचेगा यह बचेगा 16 q square plus 24 q plus 8 यहां से 8 क्या होगा common लेलो क्या हो जाएगा 2 q square plus 3 q plus 1 8 m लेलो वेर m equal to कितना हो जाएगा 2 q square plus 3 q plus तुम्हें लीचन लाइन में लिखना जगा निक्ति में यह ऐसे ऐसे लिख दिया एकी लाइन लिख दिया ठीक है तो क्या हो individual भाई 8 by 8 hence क्या होगा n square minus 1 is क्या होगा divisible 5b if n is any odd integer 1 by alpha plus 1 by alpha plus क्या दिया था उसमा alpha beta दिया था कौशन मैं समझ दिया क्या दिया था भी बताता हूँ यह दिया कोशन है, यह एक स्टा ठीक है, प्रूब दैट, प्रूब दैट, इफ X and Y are both odd positive integer, then X square plus Y square, क्या है, X square plus Y square is even, even होगा, but not divisional by 2, even के लिए क्या होगा, अच्छे, 2 से divisional दिखाना है, तो let कर लिए X equal to 2M plus 1, यह भी odd है, और 2N plus 1 ले लिए Y, M for some integer M or N, अब हमको क्या दिखाना है, X square plus Y square, X के जगा क्या पूट करना है, 2M plus 1 का whole square, N के जगा, 2N plus 1 का whole square, अब इसको whole square कर दो कितना हो जाएगा, यह 4M square plus 4M plus 1, यह हो जाएगा, 4N square plus 4N plus 1, यह हो जाएगा, 4M square plus 4N square plus 4M plus 4N, प्लस कितना हो जाएगा, 2, देखो, 4M square, 4M N square आगया, 4M E हो गया, 4N E हो गया, 1 और 1, 2 हो गया, यहां से 2 क्या हो गया, क्या मन हो जाएगा, ति क्या बचेगा यह, M square plus N square plus M plus N plus 1, ति इडिविजूल बाई 2 हो गया न, गुदर नीद आ रही है, देर्फोर X square plus Y square इसक्या हो गया, इडिविजूल बाई 2, जाएगा 2, 2N square और 2N square हो गया, अचा 2 लेंद यह, 2 आजाएगा, यहां भी 2 आजाएगा, हर जगा 2 आएगा यह, फिर इसे दिख देखते हैं, इसको गलत हो गया, ति क्या हो गया, 2M square plus 2N square plus 2M plus 2N plus 1 आजाएगा, ठीक है, यह 2 आगया बाहर मतलब क्या होगा, यह पूरा expression 2 से क्या होगा, डिवाइज हो गया है, इसलिए क्या हो जाएगा, therefore, X square plus Y square is क्या हो गया, even हो गया, क्लियर हो गया यह, अब आपको क्या दिखाना है, 4 से डिविजूल नहीं होगा यह, क्योंकि यह X square plus Y square, जब 4 common लेंगे देखा होगा यह, M square plus N square, plus M plus N, यह square है, plus यह 2 बच जाएगा डिवेंडर, क्या बचेगा, डिवेंडर हमारा 2 बच जाएगा, यह, therefore X square plus Y square is not divisible by 4, यह 2 बच जाएगा, 4 तो आरा है common यहाथे, but यह 2 बच गया, therefore यह last में लिख दो, यहाँ पे, यहाँ पे यह लाइन काटके नहीं पूरा यह last में लिखते हैं, therefore लिख सकते हैं, hence, hence X square plus Y square, क्या दिखाना है, is even, is even but, क्योंकि यह 2N plus 1 छोटा ले लिया ना, कि odd के लिए 2N plus N लेते हैं, और even के लिए 2M लेते हैं, यह 2Q भी ले सकते थे, अलग-अलग नमबर हैं, इसलिए M ले लिया या N ले लिया, ठीक है, M की कोई भी वेलू लोग है, तो कितना होगा, 2 plus 1, 3 होगा, M 2 लिया तो 5 होगा, इस तरह यहाँ पर चेंज करके ले ले लेंगे, यहाँ जो लेंगे, यहाँ नहीं लेंगे, X square plus Y is even but not divisible by 4, दोख फिर से समझा देता हूँ, अच्छा कुशन है यह, कुशन था कि prove that X and Y are both odd positive integer, then X square plus Y square is even but not divisible by 4, हमने यहाँ लेट कर लिया, यहाँ सी सलूशन, यहाँ तो कुशन था यह, ठीक है, सलूशन में आईए, कि लेट कर लिया, X equal to 2M plus 1, Y equal to 2N plus 1 for some integer M and N, X square plus Y square, X की value यह put कर दिया, 2M plus 1, Y की value 2N plus 1, A plus B का whole square लगा है, ठीक है, यह अपने दुनों जगा लगा लिया, rearrange कर लिया, 4 को सब एक साथ 2 को लगा कर दिया, 1 plus 1, 2 हो गया, यहाँ से 2 common हो जागा पूरे में से, यह X square plus Y square divided by 2 हो गया, अब यह X square plus Y square जो होगा यहाँ से, फिर यहाँ ले लिया है, यहाँ से, X square plus Y square था, अगेन X square plus Y square यहाँ लिखेंगे, तो 4 क्या होगा, common होगा यहाँ से, यह 2 बच जाएगा, यहाँ से, यह 2 बच जाएगा यहाँ पे, अब यह X square plus Y square not divided by 4, 4 से divided by 2 क्या होगा, अब यह X square plus Y even but not divided by 4, जैसे हम मान दो कि X की value हमने 3 ले लिया, Y की value 5 ले लिया, 3 square plus 5 square, कितना होगा, 9 plus 25, कितना होगा, 34, डिविजू गाई 2 है, 17, और 4 से डिवाइट करोगा 34 को तो क्या होगा, कितना है गाई है, 48, 32 plus, 8, 2 आगा, आगा, रिमेंडर नहीं, यहाँ भी 2 रिमेंडर बच रहा था, बच रहा था न, 2 रिमेंडर यहाँ सोरी, कहां यहाँ पे, तो कोई भी आप नमबर लोग ए X, Y, तो वो 2 से डिविजबल होगा, इवेन हो जाएगा, बच चार से डिवाइड नहीं होगा, दो आमेंसा रिमेंडर आएगा, के लिए रोगए है, चाओ, स्टुडेंट्स, मैं अनेकेडमी पे एजुकेटर हूँ, वहाँ पे मैं बहुत सारे कॉर्सेज बना रहा हूँ, जो बेसिक मैट्स है, जो किसी भी कमप्टीशन में आती है, NDA, CDS, SSC, CGL, जो आप लोग को ट्रिकी मैट्स होती है, तो आप लोग Unacademy Learning App प्ले स्टूर से डाउनलोड कर सकते हैं, और उस Learning App में बहुत सारे इंगलेज और भी मैट्स का अलावा भी, क्योंकि मैं मैट्स का एचुकेटर हूँ, मैट्स का अलावा भी बहुत सीखने के मिलेगा आप लोग को, और मेरे को सर्च करना है उसमें एप पे जाके और सुक्मर प्रजापती सर्च में लिखेंगे तो पूरा मेरा नाम से मेरा कोर्स खुल जाएगा, और उस को आप लोग देखके मेरे को फॉलो कर लिए वहाँ पे, लाइक किजिए वीडियो को और अबोर्ट किजिए और रेट और रिव्यू करना मत भूलिए और मैं इंस्टाग्राम पे भी हूँ मैट्स और मूर के नाम से अब यह भी बनाए अकाउंट मेरा, तो इस पे भी आप लोग मेरे को फॉलो कर सकते हैं, यहां भी मैं बहुत सार के ट्रिकी मैट्स के वीडियो बनाके छोटे-छोटे एक एक मिनेट के अपलोड करता रहा हूँगा, थैंक्स देखो इसमें क्या दिया है, find zero of the polynomial, px दिया है, ठीक है, इसका zero निकालना है, if it is given that products of its two zero is it, इस polynomial पहले लिखो क्या दिया है, px, px क्या दिया है, x cube minus 9x square plus 26x minus 24, इसके दो zero आपको का product दिया है, ठीक है, zero जिसको लेट कर लो, alpha, beta और gamma क्योंकि cubic है, तो given क्या है, मान लेकर दो zero जो दिया है, given alpha, beta, equal to 8 है, दो zero का product दिया है, आपके सारे zero निकालना है, alpha, beta, gamma निकालना है, ठीक है, अब देखो sum of zero में क्या हैगा इसमें, alpha plus, beta plus, gamma, sum of zero, यह होता है न, क्या हैगा, alpha plus, beta plus, gamma क्या होता है, minus b भाई यह, minus कितना है, b, minus 9, यह कितना है, 1, तो alpha plus, beta plus, gamma कितना हो गया, 9 हो गया, एक मिला आपका alpha, beta, 1 है, alpha plus, beta plus, gamma, 9 हो गया, क्लियर हो गया है, अब देखो क्या करना है, कि product आप zero ले लो, product of zero, क्या होता है, alpha, beta, gamma कितना हो गया, alpha plus, beta plus, gamma minus b भाई यह होता है, alpha, beta, beta, gamma, gamma, alpha, c भाई यह होता है, और यह minus d भाई यह होता है क्या होता है minus d तो minus पहले से है minus 24 भाई यह कितना है 1 कितना हो गए यह 24 alpha beta के value 1 से क्या करो put कर दो 8 into gamma equal to कितना हो जाएगा 24 तो gamma के value कितनी आ गई 24 भाई 8 gamma के value तो 3 आ गई 1 value आ गई 3 आपके gamma के value 3 कहाँ put कर दो यह second में put कर दो ठीक है from second कहाँ पे अरे नहीं वो उसमें होता है cubic है quadratic में होता है from second क्या हो जाएगा alpha plus beta plus gamma के जाएगे क्या put कर देंगे 3 equal to कितना था 9 alpha beta कितना हो गया 6 हो गया यह 4 हो गया अब तुमको क्या लिगा आना है alpha beta लिगा आना है alpha beta मिल गया और alpha plus alpha plus beta alpha plus beta सोजी आएगा alpha plus beta 6 हो गया और alpha beta कितना दिया है 8 दिया है तो किसी एक की value put कर दो यहां पर alpha, beta के जगा, beta निकाल दो यहां से beta यहां से कितना जाएगा 6 minus alpha इसको 4 ले दो ठीक है इस beta के value कहां put कर देंगे alpha, beta equal to 8 में तो from 1 क्या हो जाएगा alpha into beta क्या put करेंगे 6 minus alpha equal to कितना हो जाएगा 8 कर दो into कितना हो जाएगा 6 alpha minus alpha square minus 8 equal to 0 minus माणपलाई कर दो alpha square minus 6 alpha plus 8 equal to 0 कितना factor होगा 2 over 4 over 2 alpha square minus 4 alpha minus 2 alpha plus 8 equal to 0 alpha common लेंगे तो क्या alpha minus 4 minus 2 common लेंगे तो alpha minus 4 alpha minus 2 और alpha minus 4 alpha के value क्या आएगी 2 आएगी और 4 आएगी alpha 2 होगा तो beta क्या होगा यहाँ देखलो when alpha 2 होगा तो beta कितना होगा 6 minus alpha था नए 6 minus 2 कितना होगा 4 होगा और beta जब sorry नहीं समझ माया alpha जब 4 होगा alpha जब 4 होगा तो beta आपका 6 minus 4 2 होगा therefore क्या होगा 0 ज़े होगे 2 4 3 2 3 234 में आपका सब्सक्राइब यही जीरो तो लिखाँगना है 243 लिखाँ या 2 3 4 लिखाँ अंसा दूनों अंसर सही ठीक है कि कोसन आ सकते इस तरह अच्छे कोसन होगा आपर बहुँ च्छे क्या था तुमनें का एक्स्टा को जोड़? एक्स्टा को जोड़?